Hello friends, welcome back. आज हम Stephen Leacock की story My Financial Career की हिंदी में समरी सीखेंगे। फ्रेंड्स, ये story फर्स्ट पर्सन नरेटर सुना रहा है, यानी कि नरेटर कहानी में अपनी आप बीती, अपना कोई एक्सपीरियंस हमसे शेयर कर रहा है, इसलिए हमें नरेटर का नाम नहीं पता चलता। नरेटर जब भी bank में जाता है तो वह बहुत ही नर्वस हो जाता है। bank की हर चीज़ उसे अनईजी फील कराती है। ये उसने पहले भी फील किया है, पर इस बार उसका bank जाना ज़रूरी है क्योंकि उसकी महीने की सैलरी 56 डॉलर्स हो गई है और नरेटर सोचता है कि पैसे सेफ रखने के लिए bank से अच्छी जगह नहीं हो सकती। वह बहुत स्लो स्टेप से bank में एंटर करता है और इधर-उधर देखने लगता है। नरेटर को लगता है कि जिस किसी को भी bank में अकाउंट खोलना है उसे मैनेजर से मिलना पड़ता होगा। वह अकाउंटेंट के काउंटर पर जाकर मैनेजर से मिलने के लिए कहता है और वो भी अकेले। अकाउंटेंट मैनेजर को बुला लेता है। नरेटर मैनेजर से पूछता है क्या वही मैनेजर है और क्या वह उससे अकेले में बात कर सकता है। नरेटर को खुद समझ नहीं आ रहा कि वह बार-बार अकेले में मिलने के लिए क्यों कह रहा है। मैनेजर थोड़ा परेशान हो जाता है। उसे लगता है कि नरेटर के पास कोई बहुत बड़ा सीक्रेट है, इसीलिए अकेले मिलने के लिए कह रहा है। मैनेजर नरेटर को एक प्राइवेट रूम में ले जाता है जहां कोई उन्हें डिस्टर्ब नहीं करेगा। नरेटर को बोलने के लिए शब्द ही नहीं मिलते। bank मैनेजर नरेटर से पूछता है कि क्या वह पिंकर्टन एजेंसी में डिटेक्टिव है। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि पिंकर्टन एक बहुत famous private security and detective agency है जो कि 1850 में यूनाइटेड स्टेट्स में इस्टेब्लिश की गई थी। नरेटर मैनेजर को बताता है कि वह कोई भी डिटेक्टिव नहीं है और एक bank अकाउंट खुलवाने के लिए आया है। मैनेजर को बहुत राहत महसूस होती है, लेकिन फिर भी वह बहुत सीरियस लग रहा था। उसे लगने लगा कि शायद नरेटर बहुत ही अमीर आदमी होगा जिसे करोड़ों डॉलर bank में जमा करने होंगे। नरेटर ने बहुत धीरे से कहा कि उसे bank में अभी 56 डॉलर जमा करने हैं और हर महीने 50 डॉलर जमा किया करेगा। मैनेजर वहां से उठता है और दरवाज़ा खोल के अकाउंटेंट को जोर से आवाज़ लगाता है, मिस्टर मॉन्टगोमरी, ये जेंटलमैन अपना अकाउंट खोलेंगे, ये अपने अकाउंट में 56 डॉलर्स जमा करेंगे। दरवाज़ा खोल के मैनेजर नरेटर को बाहर जाने का रास्ता दिखाता है। नरेटर उसी काउंटर पर जाता है जहां पर अकाउंटेंट बैठा था। वह अकाउंटेंट की तरफ गोलमोल किए हुए पैसे सरका देता है और कहता है, इन्हें जमा कर दो। नरेटर की बात करने के लहजे से लग रहा था मानो ये काम बहुत ही मुश्किल और दर्दनाक हो, तो वह इसे जल्दी से निपटाना चाहता हो। अकाउंटेंट ने पैसे दूसरे वर्कर को दिए। उसने नरेटर से पेपर पर जमा किए हुए पैसों का अमाउंट लिखने को कहा और एक बुक में सिग्नेचर करने को भी कहा। नरेटर को याद आया कि उसे अकाउंट में से कुछ पैसे भी चाहिए थे।
नरेटर ने डिसाइड किया कि वह bank में से छः डॉलर अपनी डे टू डे ज़रूरतों के लिए निकलवाएगा। bank ने उसे एक चेकबुक दी और किसी ने उसे समझाया कि चेक कैसे लिखना है। गलती से नरेटर ने चेक पर सिक्स डॉलर्स की बजाय फिफ्टी सिक्स डॉलर्स लिख दिया। परेशानी में नरेटर को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। सभी क्लार्क्स अपना काम बंद करके नरेटर को देखने लगे। नरेटर बहुत ही परेशान और दुखी फील कर रहा था। फिर भी उसने डिसाइड किया कि वह ये काम खत्म करेगा। क्लार्क बहुत ही हैरान हुआ कि नरेटर अभी डिपॉजिट किए हुए सारे पैसे दोबारा से निकलवाना चाहता है। नरेटर ने सोचा कि bank वर्कर्स को लगेगा कि शायद चेक लिखते वक्त उसे किसी बात का बुरा लग गया है, इसीलिए उसने अपना मन बदल लिया और सारे पैसे अकाउंट में से बाहर निकलवाना चाहता है। bank क्लर्क ने नरेटर से पूछा कि उसे पैसे किन नोट्स में चाहिए। नरेटर ने कहा फिफ्टी डॉलर के नोट में। क्लार्क ने दोबारा से पूछा कि छः डॉलर किस करेंसी नोट में चाहिए। नरेटर ने सिक्स डॉलर्स को एक एक करेंसी नोट में मांगा। क्लार्क ने उन्हें एक फिफ्टी का नोट और छः डॉलर एक एक डॉलर के नोट में दिए। नरेटर वो पैसे लेकर bank से जल्दी निकल गया। bank का दरवाज़ा बंद होते ही नरेटर को ऊंची आवाज़ में हंसने की आवाज़ें आई। ऐसा लग रहा था जैसे सब नरेटर के ऊपर हंस रहे हों। नरेटर ने डिसाइड किया कि वह अब bank में कभी नहीं जाएगा। अब वह अपने पैसे bank की बजाय पॉकेट में या अपनी जुराबों में रखता था। Thank you friends for watching. Keep watching, keep learning. और अगर आपको video पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना मत भूलेगा।